दोस्तों, ये है मेरी Fire Boltt की Smartwatch. और जो लोग मेरा हर वीडियो ध्यान से देखते हैं उन्होंने नोटिस किया होगा कि ये Smartwatch जो है ना, इसका इस्तेमाल मैं ज़्यादा करता नहीं हूँ। The reason is this, भाई हम जो है ना, हम तो इसके दीवाने हैं। ये है एक proper old school, I guess 10 से 15 साल पुराना केसियो का हैवी ड्यूटी वॉच। आप ज़रा लुक एंड फील देखिए, थोड़ा इसमें वज़न रहता है तो पहनने में मज़ा आता है। मेटल यहाँ पे फिनिश आपको मिलती है। तो ये जो मज़ा है गाइज़, ये मुझे ये प्लास्टिक वाले घड़ियों में नहीं आ रही थी। अब मैं सोच रहा था भाई हमें Smartwatch के फीचर्स भी चाहिए और साथ में एक प्रॉपर लग्जरी वॉच वाला फील भी चाहिए। तो मैंने क्या किया, मैं गया अमेज़ोन पे और मैंने ये छोटा सा जो पार्सल है इसको ऑर्डर कर दिया। और ये देखते हैं इसके अंदर क्या मिला है। तो इसके अंदर गाइज़ मैंने मंगवाए हैं इस तरह के Smartwatch के metal bands, और ये जो metal bands हैं आपको इजीली ऑनलाइन अवेलेबल हो जाएंगे। इनके बाइंग लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट के अंदर दिए हैं। तो आइए खोल के देखते हैं। दो डिज़ाइन मैंने मंगवाए हैं, अब देखते हैं कौन सा अच्छा लगता है। आप लोग भी मुझे बताइएगा कि मेरे हाथों के ऊपर या मैं ये जो पर्टिकुलर Smartwatch है इसके ऊपर कौन सा जो डिज़ाइन है वो बेहतर लग रहा है। इसमें एक पिन भी है, इसको मैं संभाल के निकाल लेता हूँ। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं। इसके ऊपर भी हम बात करेंगे कि Installation किस तरह से करना है। तो एक ये इस तरह का मैश पैटर्न है और जो दूसरा पैटर्न है वो ये हो गई इसकी पिन है, और ये निकाल लिया हमने Smartwatch का बैंड। ये थोड़ा सा मोटे डिज़ाइन वाला है, कुछ इस तरह से दिखता है। आइए मैं आपको पास से बताता हूँ। ये जो है मोटे डिज़ाइन वाला Smartwatch के लिए रिप्लेसमेंट बैंड है। एंड एक्चुअली गाइज इसमें थोड़ा वज़न भी है, मतलब है ना, एक अच्छी फीलिंग देता है पहनने के लिए। ऐसा नहीं लगता कि आपको you know सस्ता एकदम लाइट वेट जो माल होता है वैसा पहन रहे हैं। और ये एक मुझे काफ़ी अच्छा लगा, ये इसमें इस तरह का शिमर है। तो आइए ये जो प्लास्टिक वगैरह है इसको निकालते हैं, Smartwatch के ऊपर लगाते हैं और फिर देखते हैं कि लुक जो है इसका लग्जरी वाला आता है या नहीं। गाइज Installation के लिए हम कोई ऐसा छोटा सा टूल ले लेंगे, ये छोटा Plucker है। और सबसे पहले ये जो पुराना बैंड है इसको हमें निकालना होगा। तो यहाँ पे पीछे अगर आप देखेंगे ये छोटी सी क्लिप बनी हुई है, ये क्लिप दिख रही है आपको। तो ये जो क्लिप है ये इस तरह से अंदर होती है, ऐसी धसी हुई होती है। इसको हम ऐसे थोड़ा सा बाहर निकालेंगे। ये देखिए, इसको थोड़ा सा मैं जूम करने की ट्राई करता हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से दिखे। ये देखिए, इसको हम बाहर निकालेंगे, ये बाहर निकाला और फिर इसको इस तरफ अंदर दबा के इसको अनलॉक कर लेंगे। ये स्प्रिंग लोडेड होता है और थोड़ा सा ऊपर खींच लेंगे। ये देखा आपने, I hope कैमरे ने फोकस अच्छे से किया होगा। ये आ गए ऊपर और ये हमारा जो ये strap है रबर का, ये निकल गया। जो दूसरे साइड का है इसको भी वही करना है। ये जो क्लिप है इसको थोड़ा सा पीछे करेंगे हम, ठीक है, पीछे करके ये ऊपर उठाएंगे तो ये निकल जाता है। ठीक है, अभी हम लगाते हैं हमारा ये जो मेटल का बैंड है उसको Install करते हैं। तो कौन सा लगाएं, मुझे लगता है ये जो शाइनी मेटल वाला है इसको लगाते हैं पहले। तो इसको लगाने के लिए हमें ये जो पिने हैं ये इसको इसमें डाल देना पड़ेगा। तो ये मैं डाल लेता हूँ इसके अंदर। ठीक है, ये मैंने डाल दी पिन इसके अंदर। थोड़ा सा समय लेके कीजिएगा, छोटी-छोटी चीज़ें हैं, गिर भी सकती हैं। तो ये इसमें डाल दिया मैंने। ठीक है, अभी इसको हम करेंगे इसमें Install. तो ये दूसरी साइड में लगा लेता हूँ और लॉक वाली जो साइड है इसको हम इस तरह से थोड़ा सा इसको अंदर करेंगे स्प्रिंग लोडेड मैकेनिज़्म को, और इसके अंदर लगा देंगे। तो ये जो है मैंने इसके अंदर ये देखिए ये लग गया। तो मैं कंप्लीट लगा लेता हूँ, फिर आगे की बात करते हैं। गाइज Installation हमारा हो गया और भाई साहब लुक देखिए ज़रा, मतलब वॉच के ऊपर ये जो इसकी शाइनिंग है, जो वेट है थोड़ा सा, मतलब यार पहनने में ना मज़ा आ रहा है। ऐसा लग रहा है कि कोई ढंग की महंगी चीज़ जो है हमने पहनी है। तो आप देख सकते हैं इसका लुक कैसा है। जो मैं मेटल की वॉच पहनता था उसका लुक इस तरह से है। इसका ये शाइनी इस तरह से ये डॉट्स आते हैं, ग्लिटर आता है एक तरह से इसमें, तो काफ़ी मस्त लगता है। और मेरे ख्याल से ये जो सिल्वर बेजल है इसके साथ में भी ये काफ़ी अच्छी तरह से रेजोनेट करता है। वैसे गाइज़ मैं आपको एक मज़े की बात बताऊं, ये जो सिल्वर बेजल है ना इसकी भी एक कहानी है। अगर आप लोग थोड़ा बहुत गेस कर पा रहे होंगे तो आप मुझे कमेंट में लिख के बताइए, सही कमेंट को मैं पिन कर दूंगा। तो ये जो सिल्वर बेजल है ये ऐसा नहीं था इस वॉच के अंदर। आगे वीडियो में हम बात करेंगे। पहले हम क्या करते हैं, ये मोटा वाला जो बैंड है इसको भी लगा के एक बार चेक कर लेते हैं। और गाइज़ ये है मोटे डिज़ाइन वाला Smartwatch का metal बैंड। मुझे तो ये ज़्यादा पसंद आया, वैसे आप लोगों को कौन सा पसंद आया, ये वाला या फिर ये, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। गाइज़ मैं आपको एक छोटी सी सलाह देना चाहता हूँ। इस तरह के metal बैंड जब आप ऑनलाइन ख़रीदते हैं अमेज़ॉन पे, फ्लिपकार्ट पे, ये जो है ना आपको दो तीन सौ रुपये से स्टार्ट हो जाते हैं। लेकिन मेरा सजेशन ये है कि जो दो तीन सौ वाले सस्ते बैंड है उसको आप अवॉइड कीजिए। उसका एक तो फील अच्छा नहीं होता, क्वालिटी अच्छी नहीं होती और वो आपके स्किन के साथ में भी रिएक्ट करते हैं। तो ये जो मैंने straps मंगाए हैं, बैंड्स मंगाए हैं, ये 500 से लेकर 700, 750 की रेंज में, मतलब आपको सही फील आएगा, सही लुक आएगा। और यहाँ पे ये जो है थोड़ा बहुत आप कह सकते हैं स्किन के लिए भी ठीक ठाक रहता है, इतना भी बुरा नहीं रहता। ओके, और ये जो बैंड्स है इसके अंदर आपको कई दर्जन, कई सौ अलग अलग डिज़ाइन एंड कलर मिल जाएंगे। सभी कलर्स एंड डिज़ाइंस के आपको Best Buy लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन या फर्स्ट कमेंट के अंदर दिए हैं। तो अभी जो है ना Smartwatch पहनने में हमें वो प्रॉपर लग्जरी वाली फीलिंग आएगी और यहाँ पे Smartwatch के फीचर्स भी एंजॉय करने मिलेंगे। हाँ, एक बात बतानी रहेगी, ये जो बेजल की कहानी है ये क्या है? तो गाइज़ ये जो वॉच है मेरा ये है Fire Boltt का।
और अनफॉर्चुनेटली मैंने ये नोटिस किया कि जो Fire Boltt के जो वॉचेज़ हैं ना, उनकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है। तो यहाँ पे ये जो इसके ये जो बेजल्स थे ना, ये एक्चुअली पियानो ब्लैक फिनिश में थे। ये जो डिस्प्ले दिखता है ना, ऐसा दिखता था ये, लेकिन इसका जो कलर है ये बिल्कुल छः महीने के अंदर ही उतरने लगा। और मेरा तो जो यूज़ है वो भी बहुत लिमिटेड था। So I was absolutely disappointed with this thing. तो मैंने फाइनली क्या किया कि मेरा बफिंग मोटर लिया मैंने, ठीक है, और बफिंग मोटर से ये जो पूरा कलर था ना उसको मैंने सैंड कर दिया, इसको ग्राइंड कर दिया और इस तरह का एक बहुत ही लग्जरी ब्रश्ड एल्यूमिनियम फिनिश ये होता है ना, महंगे महंगे गाड़ियों में इस तरह की फिनिश होती है, ठीक है, जैगवार वगैरह में आपने देखा होगा। तो उस तरह का ये जो फिनिशिंग है ये मैंने इसके ऊपर बना लिया और इसका जो कॉन्ट्रास्ट है ये इस मेटल बैंड के साथ में भी काफ़ी बढ़िया रहेगा। गाइज़ आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Take care and have a nice day.